फिफ्थ में आपके पास है sine A x plus b cos c x plus d. Derivative करना है हम लोगों को sine A x plus b upon cos c x plus d. ये हमें डेरिवेटिव करना है sine a x plus b upon cos c x plus d को, ठीक है। तो u अपॉन we का अगर, अगर आप u अपॉन we का फॉर्मूला लगाते हो तो u अपॉन we के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, v का स्क्वायर हो जाएगा। मतलब देखो अगर मैं फॉर्मूला फिर से लिख दूं अगर आपके लिए, तो derivative of u upon v का फॉर्मूला होता है v square v derivative of u minus u derivative of v, ये होता है फॉर्मूला। मतलब v स्क्वायर नीचे होता है, फिर v derivative of u minus u derivative of v, इस तरीके का फॉर्मूला है। तो v का स्क्वायर यानी कि ये डिवाइड वाला जो टर्म है ना उसका स्क्वायर, फिर क्या है v पहले आएगा यानी cos c x plus d पहले आएगा, डेरिवेटिव किसका होगा sine a x plus b का, बीच में माइनस, फिर साइन पहले आ जाएगा और डेरिवेटिव किसका हो जाएगा cos c x plus d का, ठीक है, ऐसे हो जाएगा ये, देख लो जरा, ठीक है। cos पहले इस तरीके से आया। अब यहाँ ये cos तो बाहर है तो ऐसे ही रहेगा cos ब्रैकेट में cx प्लस डी, ठीक है। साइन का जो डेरिवेटिव होता है वो cos होता है, होता है ना। अब देखो यहाँ पे थोड़ा मैं अलग करके दिखाता हूँ जिससे कि आपको थोड़ी क्लियरिटी ज्यादा आए। तो जैसे मुझे डेरिवेटिव करना है sine a x plus b का, नहीं तो आप उसमें सब मिक्स ज्यादा लगेगा आपको। अब कैसे सीखा था, अगर आपको पहला क्वेश्चन पहला था या तीसरा था sine a x plus b देख लेना, पहला नहीं था, पहला तो साइन टू एक्स कुछ करके था, दूसरा या तीसरा था कि साइन एक्स का फॉर्मूला मुझे पता है cos एक्स है, तो ये वाला पार्ट क्या होगा, सर्किल होगा, तो साइन का क्या आ जाएगा cos a x plus b. फिर आप इसका जब डेरिवेटिव करोगे तो क्या आएगा, derivative of a x plus b आएगा, तो ये बन गया cos a x plus b multiply. अब यहां अगर प्लस का साइन है तो अलग अलग डेरिवेटिव कर दो, यानी derivative of a x plus derivative of b, derivative of b, ठीक है, इस तरीके से। मतलब क्या, cos a x plus b आ गया, मल्टीप्लाई में डेरिवेटिव हो गया ए एक्स का प्लस डेरिवेटिव हो गया बी का, यही तो आएगा रिजल्ट। तो क्या यहां से आंसर आ जाएगा cos ब्रैकेट में a x plus b multiply a x का जो डेरिवेटिव है वो कितना आ जाएगा, ए आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ए। क्यों आएगा ए, क्योंकि ए बाहर आ जाएगा ए बाहर आ जाएगा कांस्टेंट टर्म बताया था ना कांस्टेंट बाहर आता है, और x का डेरिवेटिव कितना होता है वन, तो a इंटू वन हो गया, और b का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा जीरो। तो फाइनली अगर कंक्लूड करें तो कितना मिल गया ये यहां से cos a x plus b into a, आया इसमें into a, a into one क्या होता है ए होता है। अब ये यहां पे ऐसे ही रहेगा sine A x plus b into cos का जो डेरिवेटिव होता है, अब ये थोड़ा डायरेक्ट इसी तरीके से सोच सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा करना सीखना मेरे साथ, या अभी थोड़ा रुक जाओ, अभी और कॉन्सेप्ट बनने दो। अब देखो इसका भी मैं करके दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी आप लोग स्टार्टिंग फेज में, फिर तो ये सब करना ही डायरेक्ट, ठीक है। तो डेरिवेटिव जैसे मैं करना है यहाँ पे cos c x plus d का, ठीक है। तो देखो पहले cos x का फॉर्मूला तो ये सर्किल हो गया, तो cos x का फॉर्मूला क्या है माइनस का sin x, अब x यहाँ पे पूरा ये cx प्लस डी है, तो डेरिवेटिव किसका करोगे अब cx प्लस डी का। अब तुम्हें थोड़ा डायरेक्ट करना भी सिखाता हूं मैं यहां से, माइनस का sin cx प्लस डी, अब इंटू, देखो अब थोड़ा माइनस में कैसे करना है, प्लस लगा हुआ है तो आप ये सोचो सी एक्स का मुझे डेरिवेटिव करना है और डी का करना है, दिमाग लगाओ। अच्छा सी एक्स है, सी कांस्टेंट में बाहर आ गया, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है तो यानी सी आ गया यहां से, और डी का जीरो होता है। तो अब थोड़ा सा धीरे धीरे इसको आप पहले पूरा स्टेप करके देखो और फिर देखो अच्छा ये तो सेम आया है, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहां से कितना आ गया माइनस का sine C x plus D into C, bracket close कर दो, upon cos C x plus D का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा। तो यहां से आपका आंसर आ गया cos C x plus D into, अच्छा इस ए को पहले लिख सकते हो, तो A cos C x plus D cos A x plus B minus, और ये माइनस प्लस हो जाएगा, और ये जो सी मल्टीप्लाई में वो इधर पहले लिख दो, यहां पे sine A x plus B फिर sine C x plus D upon, तो यहां पे है cos C x plus D का होल स्क्वायर, तो ये आ गया, ठीक है। अब आंसर जो है बुक में थोड़ा अलग फॉर्मेट, देखो आप यहां भी छोड़ सकते हो पेपर में, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बुक का आंसर मैं मैच करवा देता हूं कि बुक में ये वाला आंसर नहीं, आपको पता है ट्रिग्नोमेट्री में थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हो, सेपरेट डिवाइड करके, इतना नोट कर लो, मैं इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर देता हूं और आपका आंसर बुक से मैच करवा देता हूं। है कुछ आंसर में मतलब होता ना, हम सॉल्व करते हैं, अब आंसर बिल्कुल मैच ही करवाना नहीं सर हमारा आंसर मैच करवा दो बिल्कुल बुक से, वो एक अलग बात है, पेपर में आप इधर भी छोड़ सकते हो। चलो अब देखो यहाँ पे क्या करना है, उसके लिए आपको आंसर मैच करवाने के लिए बिल्कुल एग्जैक्ट लाना है। तो देखो यहां प्लस का साइन है ना, तो ये जो cos c x plus d है वो इसमें भी डिवाइड कर दो और इसमें भी कर दो, जिसको बोलते हैं सेपरेट डिवाइड। क्या बोलते हैं? सेपरेट डिवाइड, यानी कि a cos C x plus D into जो है आपका cos A x plus B, इसमें डिवाइड कर दीजिए किससे, cos C x plus D के होल स्क्वायर से, फिर प्लस है बीच में, फिर ये है C sine A x plus B into sine C x plus D में भी डिवाइड कर दीजिए cos C x plus D के होल स्क्वायर से, ठीक है। मतलब दोनों में ही हमने ऐसा कर लिया है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक cos C x plus D cut जाएगा, ठीक है, और एक जो बचेगा शायद से सेक सेक में दे रखा होगा ना आंसर, हाँ ठीक है। तो देखो हमारा आंसर क्या है, ए आ गया, ये cos A x plus B आ गया, और ये जब cos जो है ना इसको ऊपर ले जाओ तो वन अपॉन cos क्या होता है, सेक होता है ना, तो ये sec C x plus D बन जाएगा, ठीक है। अब यहां देखो C sine A x plus B, देखो यहां पे sine C x plus D है और यहां पे cos C x plus D है। Sine x upon cos x क्या टेन एक्स होता है, तो tan x tan C x plus D आ जाएगा। लेकिन यहां पे स्क्वायर था, आपने साइन अपॉन कॉस तो टेन कर दिया, ठीक है, एक कॉस तो बच गया होगा ना, क्योंकि देखो पावर टू है ना, तो एक कॉस जो बचा उसको ऊपर ले जाओगे तो वो सेक बन जाएगा, तो यहां पे मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा, एक और टर्म आ जाएगा जिसको बोलेंगे sec C x plus D. अब आप अपनी बुक में आंसर देखोगे तो आपको आंसर सेम दिखेगा, हाँ बिल्कुल सेम ऐसी आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो ये चीज थोड़ा सा देख लेना सिंप्लीफाई करके। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स पे।